हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Lo Samajh Lo में। मैं प्रदीप कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों Sociology की Series को आगे बढ़ाते हुए आज इसी क्रम में हम लोग पढ़ने वाले हैं सतवां पार्ट वीडियो। ओके, ये सतवां चैप्टर है। इसके पहले हम लोगों ने छः चैप्टर तक बिल्कुल अच्छी तरह से कंप्लीट कर लिया है। आशा करता हूँ कि आप लोगों ने उस वीडियो को पूरा देखा होगा और बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी और बेहतर तरीके से समझ में आई होंगी। ठीक है, जैसा कि हम हर वीडियो में बताते हैं कि प्रत्येक वीडियो का pdf हम डिस्क्रिप्शन में दे देते हैं या फिर आप हमारा telegram chainal ज्वाइन किए होंगे तो वहां से हर वीडियो का pdf आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देरी न करते हुए आज हम सेवन चैप्टर को पढ़ते हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है। इनमें से एक या दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं, तो इस बात को ध्यान में रख के बनाया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को सेलेक्ट किया गया है जो कि इसमें से काफ़ी ज़्यादा संभावना होती है पूछे जाने की। तो सातवां चैप्टर जो है वो है समुदाय, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है कम्युनिटी। ओके, समुदाय। तो दोस्तों समुदाय और समिति ये दोनों अलग-अलग होते हैं। तो समुदाय जो कि हम इस वीडियो में बताएंगे अभी, तो ये चैप्टर जो है समुदाय है। इसके अंतर्गत जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को हमने लिया है। बाकी फर्जी कोई क्वेश्चन नहीं है, बस इतना ही पढ़ लीजिएगा, आपके लिए काफ़ी हो जाएगा। ठीक है, जैसा कि पहला प्रश्न है, समुदाय से आप क्या समझते हैं? समुदाय से आप क्या समझते हैं, विवेचित कीजिए। ये 2011, 15, 16, 19, 22 लगभग हर यूनिवर्सिटी में अलग-अलग जगहों पर हर साल पूछा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि सामुदायिक भावना से आप क्या समझते हैं? सामुदायिक भावना से आप क्या समझते हैं, ये 2011, 15, 16, 22 में पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन आता है, समिति समुदाय है या नहीं, स्पष्ट कीजिए। और चौथा क्वेश्चन आता है, समिति एवं समुदाय में अंतर बताइए। ठीक है, और पांचवा क्वेश्चन आता है, समुदाय के प्रकार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। यानी कि टोटल हमने पांच क्वेश्चन लिए हैं दोस्तों, चार नहीं पांच क्वेश्चन लिए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा संभावना होती है आपके एग्जाम में पूछे जाने की। तो फटाफट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए यार, यूट्यूब पर सबसे बेस्ट चैनल है फॉर ग्रेजुएशन के लिए। ओके, तो चलिए देरी न करते हुए हम क्वेश्चन पर आते हैं और उसके आंसर जानने की कोशिश करते हैं। इस चैप्टर के अंतर्गत सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है जो समुदाय का अर्थ, क्योंकि कोई भी चैप्टर पढ़ने से पहले उसकी हमको डिफिनेशन याद होना चाहिए और डिफिनेशन समझना चाहिए कि उसका अर्थ क्या होता है। ओके, तभी हम उस चैप्टर से संबंधित सभी क्वेश्चनों को सॉल्व कर पाएंगे। तो जैसा कि है चैप्टर है समुदाय, कम्युनिटी, और चलिए समझते हैं समुदाय का अर्थ क्या होता है, meaning of community. Okay, meaning of community. तो जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा, इसका pdf भी आप आसानी से डाउनलोड कर लीजिएगा। कम्युनिटी शब्द लैटिन भाषा के कॉम तथा म्यूनस शब्द से मिलकर के बना है। किससे? कॉम तथा म्यूनस शब्द से मिलकर के बना है।
कॉम का अर्थ होता है साथ साथ। क्या होता है? साथ साथ। कम्युनस का अर्थ होता है सेवा करना, ठीक है, साथ साथ सेवा करना। यानी हम समुदाय को एक प्रकार से कह सकते हैं कि जिस समाज में लोग साथ साथ रहते हैं, सारे त्यौहार, सारे पर्व, सभी चीज़ें, या जिस परिवार के या जिस पड़ोस के लोग सभी चीज़ें एक साथ मिलकर के मनाते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? समुदाय कहते हैं। जहाँ पर एक दूसरे के प्रति सेवा करने की भावना जागृत हो, उसे क्या हम कहेंगे? समुदाय कहेंगे। अर्थात साथ साथ, अर्थात साथ साथ मिलजुल कर कार्य करना। ओके, जैसा कि हमने बताया कि साथ साथ सारे काम होते हैं तो उसे हम समुदाय का रूप दे देते हैं। शाब्दिक अर्थ से समुदाय की केवल एक विशेषता है, ज्ञान होता है। क्या होता है? ज्ञान होता है। तो इस धारणा को शाब्दिक ढंग से संतोषजनक के रूप में स्पष्ट नहीं किया जा सकता। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। आइए समझते हैं अब समुदाय की परिभाषा। समुदाय की परिभाषा, डिफिनेशन ऑफ कम्युनिटी। ओके, इसके अंतर्गत अनेक समाजशास्त्रियों ने समुदाय की व्याख्या की है। इनमें से निम्नलिखित प्रमुख हैं। ओके, जैसा कि समुदाय सामान्य जीवन का एक क्षेत्र है, यहाँ स्वार्थ नहीं होता। ओके, समुदाय सामान्य जीवन का एक क्षेत्र है जहाँ पर स्वार्थ नहीं होता, सभी कार्य मिल करके होते हैं। ओके, चाहे वो त्यौहार हो, कोई पर्व हो या फिर कोई कोई कार्यक्रम हो, उसमें सभी की हिस्सेदारी होती है बराबर। ओके, सब लोग एक दूसरे के साथ खड़े रहते हैं। नेक्स्ट है, जैसे किंग्सले डेविस के अनुसार, एक बहुत ही समाजशास्त्री हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण, जो कि बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखी हैं और बहुत सारे रिसर्च इन पर हुए हैं। किंग्सले डेविस के अनुसार समुदाय सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह है। समुदाय सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह है जिसमें सामाजिक जीवन के सभी पहलू मिलते हैं। तो इनका परिभाषा जो है वो कह रहे हैं कि समुदाय सबसे छोटा क्षेत्रीय समूह है जिनमें सामाजिक जीवन के सभी पहलू मिलते हैं। तो ठीक है भाई, ये तो बिल्कुल सही बात है कि जैसा कि हम लोग पहले देखते थे कि जो गांव में होते थे लोग, वहाँ एक सामुदायिक भावना देखने को मिलती थी। पहले क्या होता था कि एक कुआं होता था, कुएं में सभी लोग पानी भरते थे और सब लोग बैठ करके बातें करते थे, है ना। वहीं पर कपड़े धोते थे और एक दूसरे के प्रति भैया, दीदी, दादा सब मतलब कितनी प्रेम भावना जागृत रहती थी। जब पहले गांव में छप्पर होते थे तो छप्पर बना रहता था, छपरा उठाया जाता था तो सभी लोग को बुलाया जाता था और सब आपस में मिलकर एक दूसरे की छपरा उठवाते थे और यहाँ मतलब कितना प्रेम भावना से सारी काम होते थे। लेकिन बट वर्तमान समय में जितनी उपलब्धियाँ बढ़ गई हैं, जितने संसाधन बढ़ गए हैं, वहाँ सामाजिक जीवन का महत्व धीरे धीरे क्या हो रहा है, क्षीण हो रहा है। बोगार्डस कहते हैं, आई नेक्स्ट देखते हैं, बोगार्डस कहते हैं का कहना है समुदाय एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसमें हम की भावना होती है, जिसमें हम की भावना होती है, वह एक निश्चित मात्रा में निवास करता है। ओके, एक निश्चित मात्रा में निवास करता है, क्योंकि भूभाग बहुत बड़ा है, हमारी दुनिया का भूभाग बहुत बड़ा है और हर क्षेत्र में कुछ ना कुछ व्यक्ति निवासी करता है, लेकिन सभी क्षेत्र को हम सामुदायिक नहीं कह सकते, लेकिन केवल उन्हीं क्षेत्र को सामुदायिक कह सकते हैं जहाँ पर सारे कार्य मिलजुल करके होते हैं। क्योंकि आपने ये सारे कार्य देखे होंगे, ज़्यादातर ग्रामीण इलाकों में ही होते हैं, शहरों में कोई किसी से कोई मतलब नहीं रहता, तो उसे हम समुदाय नहीं कह सकते, उसे एक तरह से समिति कह सकते हैं जो स्वार्थवश काम के लिए लोग एक दूसरे के पास जाते हैं और बल्कि बिना काम के नहीं जाते हैं। लेकिन जो कि समुदाय जिसे हम कहेंगे, जिससे समुदाय से परिभाषित करेंगे, उसके अंतर्गत किसी भी प्रकार का स्वार्थ नहीं रहेगा, एक दूसरे के मन में प्रेम भावना होगी, सारे काम मिलजुल करके होंगे। ओके, कि उत्तर है समुदाय को सबसे अधिक महत्वपूर्ण तथा प्रमुख आधार पर सामुदायिक भावना है। ओके, समुदाय को सबसे अधिक महत्वपूर्ण तथा प्रमुख आधार पर सामुदायिक भावना है। इसे यदि समुदाय का प्राण कहा जाए तो अतिशयोक्त न होगी, क्योंकि यदि एक समूह में निश्चित भूभाग, सामान्य जीवन, स्वतः विकास विशिष्ट नाम मिलते हैं, किंतु सामुदायिक भावना नहीं पाई जाती, है ना। जैसा कि यहाँ पर कहना है, इसका कहने का अर्थ ये हुआ कि यदि सामुदायिक समुदाय को प्राण कहा जाए तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है भाई। समुदाय को प्राण कहा जाए तो इसमें किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, अतिशयोक्ति नहीं है, क्योंकि समुदाय में क्या होता है कि एक दूसरे के प्रति इतना लगन होता है, एक भाईचारा होता है कि अगर हम उसको प्राण भी कहें तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ये एक निश्चित भूभाग में होता है, जैसा कि हमने पहले भी बताया कि एक निश्चित भूभाग में होता है, हर जगह ऐसा नहीं होता है। ये एक सामान्य जीवन स्वतः विकास विशिष्ट नाम से मिलते हैं कि सामुदायिक भावना नहीं पाई जाती, हर जगह सामुदायिक भावना नहीं पाई जाती, उसे समुदाय नहीं कहा जा सकता। सामुदायिक भावना तब उदय होती है भाई साहब जब समूह के लोग सामान्य जीवन में भागीदारी होती है। जैसा कि हमने पहले बताया कि सामुदायिक भावना तब उदय होती है व्यक्तियों के प्रति जब समूह के लोग सामान्य जीवन में भागीदारी होती है, है ना। ऐसे नहीं किसी को हम समुदाय कह देंगे, कोई नगर बस गया कहीं जाके एक नया, जैसे नया आपने देखा होगा कि वर्तमान समय में प्लाटिंग बहुत हो रही, तो बहुत सारे प्लाटिंग में अलग-अलग क्षेत्रों से लोग आते हैं, तो हम उसे समुदाय कैसे कह सकते हैं? उसे एक समिति कह सकते हैं कि वो अपनी आवश्यकताओं के लिए आए और वहाँ रहने लगे। ऐसा नहीं है कि वो हमारे दूसरे एक दूसरे के साथ बिल्कुल भाईचारे के रूप में मिल जाएंगे। समुदाय हम उसी को कह सकते हैं जहाँ पर सामान्य जीवन में एक दूसरे के प्रति भागीदारी होती है। ओके, जहाँ पर हम लोग पले बढ़े हैं, जहाँ से अपने माँ बाप के साथ बैठे उठे हैं, अपने पास पड़ोस के साथ खेले हैं, अपने आस पास पड़ोस के साथ, परिवार के साथ, फैमिली के साथ हमने बहुत सारी ज्ञान प्राप्त किए हैं, बहुत सारी शिक्षाएं प्राप्त की हैं, है ना, तो वो एक समुदाय है भैया। वर्तमान समय में आपने देखा होगा कि इतनी संसाधन की उपलब्धियों के कारण लोग तनी के क्षेत्र में सीमित नहीं है, बिल्कुल थोड़े क्षेत्र में सीमित नहीं है, बल्कि पहले क्या होता था कि लोग गांव के लोग गांव में ही रहते थे, वहाँ कमाते खाते थे, खेती करते थे, किसानी करते थे और एक दूसरे के काम आते थे। बट वर्तमान समय में आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए लोग अपना शहर छोड़ रहे हैं, नगर छोड़ रहे हैं, यहाँ तक कि लोग अपना देश भी छोड़ करके बाहर जाते हैं अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए। तो क्या भाई साहब, क्या जो देश से बाहर जाते हैं वो एक सामुदायिक भावना के रूप रख सकते हैं? क्योंकि वहाँ तो सारे नए नए लोग मिलेंगे, उनका एक नया समूह होगा, तो उसे हम समुदाय नहीं कह सकते। आशा है कि आप समझ गए होंगे और समझ में भी आ रहा होगा। इस वीडियो को एक या दो बार सुनिएगा, बिल्कुल ध्यानपूर्वक सुनिएगा और एग्जाम से पहले कम से कम पाँच बार इस वीडियो को देखिएगा। हंड्रेड परसेंट सारे पॉइंट क्लियर हो जाएंगे, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ। ठीक है, समान आशाओं व आकांक्षाओं का अनुभव करते हैं, समान उत्सवों व पर्व को मनाते हैं जो समुदाय के होते हैं, दुख सुख में सम्मिलित होते हैं। सामुदायिक भावना की अभिव्यक्ति लमले शब्द के अनुसार यह वह स्थान है जहां हमारा जन्म हुआ, पालन पोषण हुआ, हमने अपनी भाषा सीखी, अनेक खेल खेले, जहां हम आशा आकांक्षा के सपनों में झूले। यह वही स्थान है जिसने असंख्य रूप से हमें प्रभावित किया, संसार के प्रति हमारे दृष्टिकोण को ढाला। मैकाइवर और पेज के अनुसार सामुदायिक भावना समाजीकरण की प्रक्रिया से ही विकसित होती है। भैया जहाँ समाजीकरण होती है, जहाँ समाज के लोग होते हैं, वहीं से एक सामुदायिक भावना की प्रवृत्ति होती है, विकास होता है। और सामुदायिक रूप से तो केवल हम अपने पास पड़ोस और जहाँ पर हम लोग अपने सपनों को पूरा किया, जहाँ पर अपनी भाषा सीखी, जहाँ पर हम लोग खेले, पढ़े, बढ़े, उसे हम एक, उसे हम क्या कह सकते हैं, समुदाय कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, समित समुदाय है या नहीं, स्पष्ट कीजिए। समित समुदाय है या नहीं, स्पष्ट कीजिए। जो कि उत्तर है, समित समुदाय नहीं वरन समुदाय के अंतर्गत पाए जाने वाला संगठन है। तो कभी-कभी आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या समित और समुदाय में अंतर है, अंतर है तो स्पष्ट कीजिए। ओके, ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है। तो समिति को समझना बहुत ज़रूरी है और समुदाय को समझना बहुत ज़रूरी है। अगर दोनों की डिफिनेशन आपको बेहतर तरीके से आती होगी तो आप आसानी से इन दोनों में अंतर कर पाएंगे और इन दोनों में संबंध स्थापित कर पाएंगे। ओके, जैसा कि समित समुदाय नहीं वरन समुदाय के अंतर्गत पाए जाने वाला संगठन है। ओके, तो समिति को हम लोग क्या कहेंगे, जो समुदाय के अंतर्गत पाया जाता है संगठन, उसी को क्या कहते हैं, समिति कहते हैं। यह कथन मैकाइवर तथा पेज के द्वारा लिखित सोसाइटी से लिया गया है। इस कथन का उद्देश्य समित समुदाय का अंतर स्पष्ट करना।
अंततः सामान्य रूप से समिति समुदाय के अंतर्गत पाए जाने वाला संगठन होता है। समिति लघु व विशाल दोनों ही प्रकार की होती हैं। कुछ ऐसी विशाल समितियाँ होती हैं जिनके विषय में मैकाइवर और पेज का कथन गलत सिद्ध होता है। उदाहरण के लिए राज्य समिति, जिसके अंतर्गत अनेक ग्राम, नगर, प्रदेश आदि समुदाय आते हैं। हाँ, यदि राज्य को मैकाइवर और पेज के अनुसार समुदाय माना जाए तो उनका कथन सर्वथा उचित होगा। ऐसा माना जाता है कि राज्य को मैकाइवर और पेज के अनुसार कहा जाता है कि वो राज्य को समुदाय माना जाए और ऐसा कहना उचित होगा। बट ये तो हमारे लिए कम उचित है क्योंकि राज्य के अंतर्गत प्रत्येक स्टेट, प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट आते हैं और हर जगह एक समुदाय की भावना को प्रकट नहीं किया जा सकता। ओके, इस कथन से मैकाइवर व पेज का आशय यह है कि ग्राम, नगर और प्रदेश आदि समुदाय एक केंद्र पर बृहद से बेहतर वृत्तों का निर्माण करते हैं। यदि समुदाय को वृत्त मान लिया जाए तो ग्राम छोटा वृत्त, नगर उससे बड़ा और प्रदेश उससे बड़ा वृत्त बनता है। ये कौन कह रहा है? मैकाइवर। वो कह रहे हैं कि यदि समुदाय को एक वृत्त मान लिया जाए, समुदाय को एक वृत्त मान लिया जाए तो जो ग्राम होता है वो सबसे छोटा वृत्त बनेगा, फिर उससे बड़ा नगर बनेगा, है ना, फिर उससे बड़ा प्रदेश बनेगा। तो ये एक प्रकार से क्या हो जाएगा, समुदाय की परिभाषा हो जाएगी। अतएव समितियां चाहे जितनी बड़ी हों, इन्हीं वृत्तों के अंतर्गत मिलती हैं। ओके, वास्तव में इस विषयों में दो मत नहीं हो सकते। इस दृष्टि से समितियां समुदाय के अंतर्गत पाए जाने वाले संगठन हैं। समिति व समुदाय समानार्थी नहीं है। ओके, आइए हम लोग समुदाय एवं समिति में अंतर समझते हैं, जो कि आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन इससे बनते हैं। हमेशा इस टाइप का क्वेश्चन जरूर बनता है। ओके, तो समिति और समुदाय में अंतर को समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आइए समझते हैं। जैसा कि हमने टोटल पांच अंतर दिए हैं, यहाँ पर क्रम दिया हुआ है, इधर हमने क्रमांक लिखा है, ओके, और इधर समुदाय लिखा है और इधर हमने समिति लिखा है। सबसे पहले पहला नंबर पढ़ेंगे, समुदाय स्वयं विकसित होता है जबकि समिति का निर्माण सोच विचार कर किया जाता है। ओके, समुदाय स्वयं विकसित होता है जबकि समिति का निर्माण सोच विचार के किया जाता है। दूसरा है कि समुदाय के लिए निर्धारित भूभाग भूभाग या क्षेत्र अनिवार्य होता है, जबकि समिति के लिए ऐसी कोई शर्त आवश्यक नहीं है। ओके, ध्यान रखिएगा। तीसरा पॉइंट है कि कोई भी व्यक्ति एक बार में एक ही समुदाय का सदस्य होता है और इसमें समिति के अंतर्गत एक व्यक्ति एक ही समय में अनेक समितियों का सदस्य हो सकता है। ओके, आगे देखेंगे, आगे है कि चौथा पॉइंट, समुदाय के अंतर्गत सामान्य नियमों की व्यवस्था होती है। समुदाय के अंतर्गत सामान्य नियमों की व्यवस्था होती है, जबकि समितियों के नियम सामान्य नहीं वरन विशिष्ट होते हैं। ओके, और नेक्स्ट पॉइंट है पाँच नंबर, समुदाय की सदस्य संख्या विशाल होती है। ओके, समुदाय की सदस्य संख्या विशाल होती है, जबकि समिति की प्रकृति समुदाय की अपेक्षा अस्थायी होते हैं। ओके, अस्थायी होती है। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट हेडिंग है समुदाय के प्रकार। ओके, समुदाय के प्रकार। देखिए, समुदाय का वर्गीकरण प्रसिद्ध विद्वान प्रो किंगले डेविस द्वारा निर्धारित कसौटियों के आधार पर किया जाता है, जो कि निम्नलिखित है। पहला है जनसंख्या की विशालता, दूसरा समुदाय के चतुर्दिक प्रदेश का विस्तार, संपत्ति तथा मानव संस्था, तीसरा है पूरे समाज के विशेष कार्य, और चौथा है समुदाय के संगठन के प्रकार। तो दोस्तों, इस चैप्टर के अंतर्गत कुल इतनी हेडिंग थी जिन्हें हम समझे बेहतर तरीके से, और इतने ही सारे लगभग पांच जो क्वेश्चन हमने इंपॉर्टेंट बताए हैं, यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके इस चैप्टर से। तो ये वीडियो कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइए कमेंट में, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें यार, आपके लिए कितनी हम मेहनत करते हैं, pdf FREE में देते हैं। और चैनल को अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो भन्न से सब्सक्राइब कर लीजिए, यानी तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कर दीजिए। ओके, शेयर भी कर दीजिए फटाफट। आशा करता हूँ कि ये सारे काम आपने कर लिए होंगे। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर स्टॉप करते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।